आज सुबा पीपल के पेड़ के नीचे रखी बगवान की एक टूटी हुई मूर्ती को देखकर समझ में आया कि परस्तितिया चाहे कैसी भी हो दोस्तो पर कभी खुद को टूटने नहीं देना वरना ये जो दुनिया है ना ये दुनिया जब टूटने पर बगवान को घर से निकाल सकती है तो फिर हमारी और आपकी तो हैसियत ही क्या है दोस्तो नमस्कार दोस्तो वसीयत के संदर्ब को और आगे बढ़ाते हुए आज मैं विल को ही लेकर अपने इस सोलमे एपिसेवड में माराष्ट की एक ऐसी हस्ती का जिक्र करना चाहता हूँ जिनका की अपने समय में पूरे माराष्ट में एक छत्र राज रहा वो शक्स बड़ो बड़ो से बिढ़ गया लेकिन जिन्दीगी में कभी कमजोर नहीं पड़ा कभी तूटा नहीं जी हाँ मैं बात कर रहा हूँ माराष्ट की एक सूपरसिद अस्ती शिवसेना परमुक्ष स्वरगिये बाल ठाकरे जी की 86 वर्षिये इस सूपरसिद कटर हिंदू नेता ने 17 नुवंबर सन 2012 को मुंबई में अपने मातोशिरी आवास पर अंतीम सांस ली बाल ठाकरे भारत के माराष्ट परदेश के परसिद राजनेता के सारसाथ वहां के मुखे समाचार पत्र सामना के संपाधक भी रहे एक कार्टूनिस्ट के पेशे से अपना कैरियर की शुरुआत कर माराष्ट के सबसे कदावर निता बनने के पूरे सफर में उन्होंने बेशुबार दोलत भी कमाई उनके कद का अंदागा यहीं से लगाया जा सकता है कि बाल ठाकरे ना तो कभी मुख्यमंत्री रहे और ना ही सांसद कुछ भी नहीं उन्होंने जिन्दगी बर पॉलिटिक्स और नेताओं को खुल कर खरी खोटी सुनाई उसके बावजूद उनके निदन पर पूरा माराष्ट बन था बाला साब ठाकरे का मुंबाई के शिवाजी पार्क में संपूर राजिकी सम्मान के साथ अंतिम संसकार किया गया था उनका दासंसकार सन 1920 में बाल गंगादर तिलक के बाद शेहर में दूसरा सबसे बड़ा सारवजनिक अंतिम संसकार था बाल ठाकरे को 21 तोपों की सलामी दी गई जो की राश्टपती और परधानमंदरी को मिलती है लेकिन उनके निदन के बाद उनकी वसीयत को और उनकी विरासत को लेकर परिवारी कलहे ने परिवार के लोगों को कोट के चैरी तक के दर्वाजे पर लाखड़ा किया उनकी वसीयत और संपत्ती को लेकर विवाद इतना बढ़ गया कि मामला हाई कोड तक पहुंच गया असल में स्वरगी बाला साब ठाकरे के तीन बेटे हैं सबसे चोटा बेटा उद्दव जो की अब उनके निदन के पश्चात शिव सेना परमुख है दूसरा जैदेव और तीसरा सबसे बड़ा बिंदु मादव उनमें सबसे बड़े बेटे बिंदु मादव का निदन हो चुका है एपरल 1996 में एक कार्द रुरगटना में बिंदु मादव की मृत्यू के बाद उनकी पत्नी मादवी ने अपनी बेटी निहा और बेटे निहार के साथ बाला साप ठाकरे का मातोशीरी बंगला छोड़ दिया था दूसरे नमबर का बेटा जैदेव है जिसकी तीन शादिया हो चुकी है पहली शादी जेनती कालेकर से हुई जिससे एक बेटा है जबकि दूसरी शादी सिमिता ठाकरे से हुई जिन से तीन संताने राहूल, अदित्टे और एश्वरया है लेकिन सिमिता से तलाग के बाद जैदेव ने तीसरी शादी अनुरादा नाम की एक महिला से की थी जिससे उनकी एक बेटी है जैदेव ठाकरे 1995 तक तो अपने पिता के बंगले मातोशिरी में ही परिवार के साथ रहते थे लेकिन उनने अपनी पत्नी सिमिता से तलाग लेकर जब दूसरी शादी कर ली तो वो किसी दूसरी जगा चले गए उसके बाद पिता के जिन्दा रहने तक जैदेव उनके बंगले मातोशिरी पर जाते तो थे लेकिन फिर रात को कभी वहां रुके नहीं हाला कि बाला साथ ठाकरे का निदन 17 नुमबर सन 2012 को गवा था लेकिन उनके छोटे बेटे उद्दव के मताबिक ठाकरे उससे पहले 13 दिसंबर सन 2011 को ही अपनी वसीयत लिख चुके थे वसीयत में मातोशिरी बंगले का ग्राउंट फ्लोर शिवसेना के काम के लिए दिया गया था उसकी पहली मनजिल समीता ठाकरे और जैदेव ठाकरे के बेटे एश्वरे को दी गई थी हाला की वसीयत में समीता को वहां रहने की इजादत नहीं थी लेकिन उस फ्लोर की मेंटेनिस का खर्चा समीता का उठाने के लिए लिखा गया था बंगले की सबसे उपरिवंजिल उद्दव ठाकरे के नाम की गई थी उसके अलावा कर्जत और बंधारदारा की दो प्रॉपर्टीज भी उद्दव के नाम की गई थी जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया की बाल ठाकरे अपनी वसीयत में बंगले का एक फ्लोर जैदेव के बेटे और अपने पोते एश्वर्रे के नाम लिख गये थे लेकिन अपने बेटे जैदेव को और अपने दिवंगत बेटे बिंदूराव के परिवार को कुछ भी नहीं दिया पिता की उस वसीयत पर सवाल उठाते हुए जैदेव ने बॉमबे हाई कोट में उस समय अपनी और से कैवियट की अरजी लगाई जब उत्तव ठाकरे ने कोट में उस विल को प्रुबेट करवाने के लिए पैटिशन दायर की थी वसीयत को लेकर इस विवाद के चलते हाई कोट में जैदेव ने उस समय जो ब्यान दिया उसने पूरे माराष्ट में संसनी फेला दी जैदेव ने अपनी पूरुपतनी सिमिता के बेटे एश्वर्रे को अपनी संतान मानने से ही इनकार कर दिया उनका पक्ष था कि उन्हें बाल ठाकरे की संपत्ती में कोई अधिकार नहीं मिला है मगर वर्सियत में एश्वर्रे का नाम मेरे बेटे का रूब में शामिल है जबकि एश्वर्रे उनका बेटा है ही नहीं इसके अलावा जहां उद्दव का दावा था कि ठाकरे अपने पीछे जो संपत्ती छोड़ गए थे उसका मुले 15 करोड रुपे की आसपास है वही जैदेव का दावा था कि सिर्फ मातोशिरी मंगले की ही कीमत उस समें 40 करोड रुपे की आसपास थी बाकी संपत्ती मिला कर कुल मुले 100 करोड रुपे से भी ज्यादा का था जैदेव का कहना था कि बाला साथ ठाकरे की उस समें दिमागी हालत ठीक नहीं थी वे उन दिनों वसीयत पर दस्तकत करने की अस्तिती में ही नहीं थे जिस समय यह वसीयत लिखी गई उन्होंने यह भी कहा कि शिव सेना भवन और पार्टी का मुख्य पत्र सामना के करेयाले को भी परिवार की संपत्ती की सूची में कहीं शामिली नहीं किया गया जैदेव ने इन सभी को मिलाकर जो कुल कीमत बनती है वो 500 क्रोड रुपेज से भी उपर की बताई इसके अलावा जैदेव ने वसीयत नामे की बाशा अंगरेजी पर भी सवाल उठाई उनकी यह भी दलील थी कि उनके पिता ने अपना पूरा जीवन मराठी लोगों और मराठी बाशा को समर्पित कर दिया था ऐसे में उनकी वसीयत को अंगरेजी में लिखकर मराठी में दस्तक्त करना मुझे सही नहीं लगता लिहाजा इस वसीयत की पूरी जाच करवाई जाए उदर दूसरी तरफ उद्धर ठाकरे ने पिता की जो वसीयत कोट में पेश की उसके मताबिक बाल ठाकरे ने उसमें लिखा था कि जैदेव ने हमेशा से विद्रोही जैसी जिन्दगी जी है वे कही साल पहले माताशिरी से चले गए उनकी पत्नी सबिता ठाकरे से तलाक हो गया था और वह अलग रहते थे और उनकी बिमारी के दोरान जैदेव उन्हें कभी देखने भी नहीं आये इस केस को देखरे जस्टिस पटेल ने दोनों पक्षों को आपस में मिल बैटकर फैसला करने को का हाला कि इस केस में भी जैदेव को रेजिस्टर्ड विल होने के कारण कुछ ज्यादा तो नहीं मिल पाया लेकिन महराष्ट की इतनी बड़ी हस्ती के वसियत को ही लेकर उस पारिवारिक जगड़े से कुछ दिनों तक के लिए मीडिया को मसाला जरूर मिल गया और जो परिवार की जग हसाई हुई सो अलग दोस्तो मेरा इस किस्टे को आपको बताने का मकसद केवल यह है कि अगर परिवार का बड़ा व्यक्ति अपनी जैदात का वितरन यदी संतुली तरीके से नहीं करता तो बड़े से बड़े राजगराने के लोग भी अपने खांदान की मरियादा को सरे बाजाद शरमसार करने में भी कोई गुरेज नहीं करते अपने अगले एपिसोड में मैं हिंदुस्तान के एक बहुत बड़े राजगराने की वर्सियत को लेकर ही जगड़े का एक और किस्सा आपको बताऊंगा तब तक के लिए मुझे इजादत दे जल्दी आप से रूबर होता हूँ दन्यवाद राम राम सलाम सासरीकाल जयाहिन आपका अपना गिरी शर्म